आज हम अपने बढ़ते हैं लेक्चर नमबर 14 की तरफ यहां पे आप लोगों का टापिक है LCM क्या होता है पहले आप लोगों ने पढ़ना था इसका टापिक के ACF वह यानिके आज हमारे पास है के LCM यानिके लीस कामन मल्टिपल्स LCM L means आपका हो जाता है के लीस यानिके सबसे छोटा C आपके पास है कमन मल्टिपल्स मेंस के आपने कोई भी आपको नमबर दिया जाता है आपने कुसका टेबल पढ़ना है किदना पढ़ना है जब तक आपका फर्स्ट आपका जो मल्टिपल्स वह common हो जाए दो डिजर दिये जाए तीन डिजर दिये जाए चार दिये जाए जब फरस्ट आपका जो multiple है common हो जाता है यानि फिर आपका लिस्ट होता है यानि सबसे छोटा multiple होता है आज हम बढ़ते हैं एक्सवाइज़ 3.5 की तरफ 3.5 पेज नमबर आपका 39 है इसमें सबसे पहला question है कह रहे हैं find.lcm of given numbers by finding their common multiples यानि कि आपने पहले उनको जो डिजट दिये हैं आपने उनका table पढ़ना है जहां पर फर्स्ट आपका जो common element हो रहा है जहां पर फर्स्ट आपका डिजट जो मैच कर रहा है वहीं पर आपने अपने टेबल को stop कर दे रहा है सबसे पहले हम बात करते हैं question number one इसका first part लिखा हुआ है two and four आपने इस solve लिखा solve में आपने लिखा जहां पर आपने लिखना है multiples of two यानि सबसे पहले आपने two का टेबल लिखना है सबसे पहले हमने लिखा के two four six eight ten यहीं तक ही coffee है इसके बाद आपने लिखना है के multiples of four यानि four का अबने टेबल लिखना है four eight twelve four eight twelve sixteen इतना ही काफी है आप ज्यादा से ज्यादा इसका टेबल हो four से लिखे five तक लिखे अगर तो वह पहले पहले सबसे चोटा है बलकि आपने सबसे चोटा है बलकि आपने सबसे चोटा किसमे लेना है सबसे चोटा कामन मिलेना है एक कामन हमारा निकला है डिजक्न फोर और और निकला है हमारा eight तो इन में सबसे चोटा है वहागा लिखना है अल इस चोटा हो निकला ही और lihat नहीं लिखना यह पेleak को जो हो रही है तू और फॉर में जो कामन है वो 4 है और इस में आपको पहले भी बताया था कि ECF में भी बागी थी जो आंपस आता है वो क्वेश्च्न पर डिवाइल होना चाहिए इसी तरह LCS में भी आपने यही चेक करना आपके पास आता है वह आपको जो question दिया हुआ है उसमें आना चाहिए 4 आपके पास आया है 2 के table में भी 4 आता है और 4 के table में भी 4 आता है इतमीस आपका यह जो question है ठीक है अब यह तो हमने किया था 2 amounts वाला अब हम करती है three amounts वाला कि अगर आपको तीन नमबर दिये जाएं तो फिर आप कैसे करेंगे मैं आपको करवा रही हूं सबसे पहले हैं आपके पास question number हम करती है लिखा हुआ है four eight and twelve four eight and twelve सबसे पहले आपने लिखना है यहां पे multiples of four यानि four का लिखे four eight twelve sixteen twenty twenty four sorry यहां तर काफी है इसके बाद हम लिखती है के multiples of eight यानि आठ का टेवर लिखना है eight sixteen twenty four thirty two forty यहां तर काफी है इसके बाद हमने लिखने हैं multiples of twelve यहां देखें twelve twenty four thirty six बाद यहां तर काफी है अब देखें इसमें कहले हैं कि आपने तीनों में common लेना है अगर बात देखें एट और एट लेकिन 12 के टेबल में एट नहीं है अगर बात करते हैं हम 12 की 12 12 इसमें 12 नहीं है 16 16 12 में 16 नहीं है इसमें जो हमारे पास common आ रहा है वो हमारे पास है 24 यह देखें तीनों में जो आपके पास common आया है 24 यानि 4 के टेबल में 24 8 के टेबल में 24 और 12 के टेबल में 24 इससे आगे भी मिलते होंगे लेकिन हमारा जो फॉस्ट जिजेट लेक्व हमारा यहां पर 24 मिल रहा है तो आपने यहां पिलिक लेना है कि एल सी एम इक्वल 24 यह आपके पास आ जाता है जानिकर फॉस्ट अलिमेंट हमारे पास क्या मिल रहा है तिनों में common क्या हो रहा है 24 आपने 3.5 गा इसी तरिके से साल कर लेना है नेक्स हम बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नमबर टू की तरफ वहां पर रोडेकाल आपने प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है प्राइम फैक्टराइजेशन में आपने क्या करना है प्राइम नमबर लेनी है क्वेश्चन नमबर हमने टू की ब टू थ्री फाइब सेवन एलेवन थर्टीन एंड सो आन आपने यह बने नमबर से रहे हैं सबसे पहला कोशिन है आपके पास टू का फॉर्स पार्ट लिखा हुआ है एटीन एंड ट्वेंटी फॉर आपने इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन कर लिए है लोग आपने लिखने है लोग और लोग बास सुने है प्राइम एक्टराइजेशन की बास सुने है लोग इसने का फैक्टराइजेशन के से उता अगर दो डिजर्ट देती हैं है इसमें आपने common and non-common यानि जो मिलते हैं और जो नहीं मिल रहें। वह सारे आपने लिखने हैं और सारे के सारे लिटने एक को बाद बहुंचको multiply करें कर देना हैं वह जो नंबर आ रहा है। वो फिंग दोनों के टेबल में आना चाहिए कैसे करते हैं सबसे पहले हम लिखते हैं 18 18 की प्राइम फैटरिजेशन सबसे बारे 2 से 2 9s are 18 3 3s are 9 3 1s are 3 इसके बाद फिर हमने 24 की की 24 2 1s are 2 2 2s are 4 2 6s are 12 2 3s are 6 2 3 1s are 3 यहाँ पर आप ने सबसे पहले लिखे कि 18 के एक्टर 18 के फैक्टर है 2 multiply 3 multiply 3 और इसके बाद आपने 24 की फैक्टर निखे 24 की है 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 अब आप इसमें से common दिखे सबसे पहले इसमें 2 common हो रहा है और उसके बाद आप कह यहाँ पर तो आपने सबसे पहले इसमें common factor लिखने है common factor जब आप उसके लिखेंगे उसके बाद आप मिसमें non-common factor लिखने है यानि वह फैक्टर लिखने हैं जो यह बाकि बच जाते हैं सबसे पहले common की बाद करें जो मिले हुए सबसे पहले एक two मिला है और एक three मिला है जानि two or three इसके बाद आपने non-common यह वाले यह बच गया है यह बच गया है यानि multiply three multiply two multiply two यानिके इसमें आपने कोई भी डिजट जो है वो नहीं छोड़ना इसमें आपने सारे के सारे डिजट लिखने हैं जो मिल रही है वो भी और जो नहीं मिल रहे वो भी फिर इन सब को आपस में multiply करें और आपके पास आंस आ जाएगा देखें two three's are six two three's are six six three's are eighteen eighteen two's are kina तैं thirty six eighteen two's are thirty six thirty six two's are thirty six two's are two six are twelve one carry two three's are six and one seven three's are seven two's are six a cn आया है अपर यह जो सामेंटी टू आपके पास आया है यह एक टेबल में भी आता है और यह ट्वइंटी फॉर के टेबल में भी आता है इसके आपने इसी तरह के सारे questions आपने करने है question number 2 है prime factorization है यह आपने prime factorization की है यह LCM और ACF में prime factorization में difference रखा करें ACF में सिर्फ common लेते हैं और LCM में common non-common दोनों लेते हैं आप और उसके बाद आपने उन सब को आपस में multiply करके आपने अपना answer आ लेना है और आज का सिरफ यह है कि exercise 3.5 का question number 1 question number 2 आपने सिर्फ यह थोड़ी सी exercise के question है यह आप लोगों ने अपनी note copy के ऊपर अच्छा तरीके से solve कर लेनी है किसी भी किसरी problem हो तो आप आपको शेयर कर सकते हैं इसी के साथ अजाज़े दीजिएगा अलाहाफीस क्या हो एका जब डिरी जिरी जोड़ीस